Hi Everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। तो दोस्तों आज अगेन आपके सामने one of the most beautiful science का लेक्चर वीडियो में लेकर आ गया हूं दोस्तों। और जैसा कि आप लोग कंटिन्यूस डिमांड कर रहे थे कि सर साइंस वन का आपने ऑलरेडी पहला चैप्टर नया बैच का कंप्लीट कर दिया है जिसका नाम था ग्रेविटेशन, तो आप लोग डिमांड कर रहे थे सेकंड चैप्टर का, तो मैं लेकर आ गया हूं दोस्तों चैप्टर नंबर टू जिसका नाम है दोस्तों पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स। जी हां दोस्तों, बहुत बेहतरीन तरीके से हमारा नया बैच भी कंटिन्यूअसली वर्क कर रहा है और कंटिन्यूअसली आपको मैथ्स के part one, maths part two, science part one, science part two के वीडियोस देखने मिल रहे होंगे, क्योंकि यार हम हमारे चैनल के ऊपर लगभग सिक्स स्टैंडर्ड से लेकर बारहवीं तक के वीडियोस कंटिन्यूअसली अपलोड कर रहे हैं। और एक और चीज आपको बताना चाहूंगा, जो पुराने बच्चे हैं उनको मालूम है, लेकिन जो नए नए ज्वाइन हुए हमारे चैनल पे, तो आपको बता दूं कि हमारे चैनल के ऊपर सभी स्टैंडर्ड के वीडियोस प्रेजेंट है सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक। और खासकर अगर आप दसवीं में हो तो आप लोग का तो सिलेबस पहले से ही कंप्लीटेड है। अब आप बोलोगे सर कैसे कंप्लीट है, आपका तो दूसरा ही चैप्टर चल रहा है। तो मैं बता, आपको बताना चाहूंगा कि हम इसके पहले व्हाइट बोर्ड पे वीडियोस बनाते थे और व्हाइट बोर्ड पे ऑलरेडी हमने पूरा पढ़ा के खत्म कर दिया है। व्हाइट बोर्ड वाले वीडियोस प्रेजेंट है और वो भी बेहतरीन क्वालिटी के साथ। एक बार जाके आप देखो, अगर आप नए हो आपको पता नहीं होगा तो प्लीज एक बार वीडियोस देखो। सेम जैसे मैं अभी पढ़ा रहा हूं वहां पे भी मैंने वैसे ही पढ़ा है, बस फर्क इतना है वहां पे व्हाइट बोर्ड था, यहाँ पे डिजिटल बोर्ड है, वहां पे कोट नहीं पहनता था, अभी कोट पहन रहा हूं, बस और कुछ फर्क नहीं। बाकी हर एक नॉलेज सिस्टमैटिक तरीके से वैसे का वैसे ही दिया हुआ है। कॉन्सेप्चुअल नॉलेज आपको चाहिए वहां पे आपको मिल जाएगा। अच्छी तरीके से पढ़ाई करते रहो, आगे बढ़ना चाहते हो तो आगे बढ़ते रहो, जितना हो सके कंसेप्ट क्लियर करो और जितना हो सके अच्छे मार्क्स आपके एग्जाम्स में आने चाहिए दोस्तों। ठीक है, बस एक छोटा सा सपना है कि यार हम भी हर बच्चे तक पहुंचे महाराष्ट्र में, ताकि यार हर बच्चा जो गरीब है, जो पढ़ाई के लिए फीस नहीं भर सकता, वो भी हमारे चैनल के थ्रू आए और अच्छी तरीके से फ्री ऑफ कॉस्ट चीजें पढ़े और अपने माँ बाप का, अपने महाराष्ट्र का और अपने देश का नाम रोशन करे। बस इतना ही चाहता हूं, हर एक बच्चे अच्छी अच्छी पोजीशन में पहुंचे और हम उसके लिए बिना किसी स्वार्थ के बस मेहनत कर रहे हैं दोस्तों आपके लिए कंटिन्यूअसली। जितना हो सके बस हमारे मुहिम को, हमारे वीडियोस को शेयर करते रहना अपने दोस्तों के साथ, शायद हो सके कुछ बच्चों को हेल्प हो जाए। ठीक है, तो प्लीज शेयर टू एवरीवन। चलिए शुरुआत करते हैं। तो आज का जो टॉपिक है पीरियोडिक क्लासिफिकेशन का, तो हम पहला ही टॉपिक पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है एलिमेंट्स एंड their classification. अब ये होता क्या है? अब जैसे कि आप जानते हैं दोस्तों कि हमारा जो पृथ्वी है, हमारा जो यूनिवर्स है, ये ऑल the Prithvi, all the universe, earth ले लो या फिर कोई भी ह्यूमन बॉडी ले लो या फिर कोई भी प्लांट्स ले लो, हर एक चीज किससे बना हुआ है? एलिमेंट से बना हुआ है। अब आप बोलोगे सर एलिमेंट से कैसे बना हुआ है? Elements are nothing but that is carbon element है, लोहा आयरन ये भी एलिमेंट है, ठीक है ना। आपके बॉडी के अंदर क्या प्रेजेंट है? ऑक्सीजन आप लेते हो, carbon dioxide, nothing nothing but the combination of two elements, carbon and oxygen, that is carbon dioxide, ठीक है ना। हमारे बॉडी में जितनी भी मेटाबॉलिक एक्टिविटीज हो रही है, आप जो भी खा रहे हो, खाना मिल रहा है आपको, एनर्जी, ये सब क्या है? कहीं ना कहीं कुछ किसी एलिमेंट्स के फॉर्म में ही हमें मिलता है और किसी एलिमेंट्स के फॉर्म में ही पूरी दुनिया में हर चीज प्रेजेंट है। अब ये जो एलिमेंट्स है, नॉर्मली आज के दिन की बात किया जाए, आज के दिन में करंट डेट की बात करा जाए तो हमारे साइंस के हिसाब से लगभग there are 118 elements which are present अभी तक। अभी तक कितने प्रेजेंट है दोस्तों? 118 एलिमेंट ऐसा बोला गया है कि अभी तक हमारे वर्ल्ड में प्रेजेंट है। मैं इंडिया की बात नहीं कर रहा हूं, मैं पूरे वर्ल्ड की बात कर रहा हूं, क्योंकि इंडिया अलग थोड़ी है ना कि इंडिया लोहा अलग रखेगा, बा, बाकी देश को लोहा मालूम ही नहीं है क्या होता है। तो हर एक देश में सबको मालूम है कि आयरन क्या होता है, कार्बन क्या होता है, सबको मालूम है। तो ये पूरे वर्ल्ड की बात होती है। और लगभग बात करें अठारहवीं सदी में, एटीन्थ सेंचुरी की बात है, आज से चार सौ साल पहले, आज से लगभग चार सौ, लगभग देखा जाए 300-400 साल पहले की बात है, तो उस समय पे जो साइंटिस्ट हुआ करते थे या फिर जो भी फिजिसिस्ट हुआ करते थे, लगभग 300 साल पहले 200 साल पहले की अगर मैं बात करूं, तो उस जमाने में क्या होता था, आज से 200 अढ़ाई साल 300 साल पहले, उस जमाने में सिर्फ और सिर्फ 30 एलिमेंट पाए जाते थे। कितने एलिमेंट? 30 एलिमेंट। मतलब आज के डेट में हमारे पास 118 एलिमेंट है। मतलब सोचो कि ये पिछले 200 साल में जो बीता है, एटीन सेंचुरी की बात करो, लगभग 250 साल, 200 250 साल की बात होगी। तो लगभग ये पिछला जो 200 साल बीता है दोस्तों, इसमें लगभग 30 का 118 से माइनस करोगे तो लगभग होता है दोस्तों 80 समथिंग, 88। तो इतने एलिमेंट्स ये इतने साल में डिस्कवर हुए और उसके पहले सिर्फ 30 ही एलिमेंट खोजे गए थे। अब वो जो एलिमेंट्स खोजे गए थे ये साइंटिस्ट द्वारा खोजे गए थे और ये बहुत ज्यादा एलिमेंट्स को खोजते थे क्योंकि यार उनको समझ में नहीं आता था। जैसे उनको कुछ नया चीज दिख गया, जमीन की खुदाई चल रही थी या फिर कुछ ऐसा काम चल रहा था, तो उन्होंने एक एलिमेंट दिखा, तो वो लोग ने स्टडी किया कि भाई ये एलिमेंट है क्या। अब ये एलिमेंट का उन्होंने नाम रखा, जैसे कार्बन मिला होगा कहीं पे, अब कार्बन क्या है भाई, किसी ने नाम ही रखा है तभी तो है ना, ऑक्सीजन को ऑक्सीजन ही बोलते क्यों? क्योंकि एक पर्टिकुलर साइंटिस्ट ने बोला होगा कि ये ऑक्सीजन है, ठीक है ना। अब जैसे आयरन मिला, लोखंड का टुकड़ा मिला, उसको क्या बोला, लोखंड, मतलब that is iron, ferrous बोलते हैं उसको, उसको आयरन नाम दिया गया। एल्यूमिनियम मिला होगा, उसका और मिला, that is bauxite मिला होगा, उसको एक्सट्रैक्शन किया होगा, फिर एल्यूमिनियम मिला, एल्यूमिनियम को नाम दे दिया एक एलिमेंट का। तो ऐसे कई सारे एलिमेंट्स धीरे धीरे साइंटिस्ट द्वारा क्या किए जाने लगे, खोजे जाने लगे। एंड जब ये खोजे जाने लगे तो जो साइंटिस्ट थे वो क्या करते थे, they are studying their properties so that they can able to understand what this element is. क्योंकि यार एलिमेंट आपको खोज के तौर पे मिल रहा है, एलिमेंट्स तो आपको मिल रहा है, लेकिन पता ही नहीं है कि भाई ये एलिमेंट्स कौन सा है। तो वो एलिमेंट्स मिले जब ना, तो उसके स्टडी किया जाता था साइंटिस्ट के द्वारा, अलग अलग प्रॉपर्टीज उनके बारे में स्टडी किया जाता था कि ये जो लोखंड, इसकी प्रॉपर्टी क्या रहेगी भैया। तो हमने स्टडी किया कि लोखंड जो होता है बहुत मजबूत होता है, इसीलिए लोखंड का इस्तेमाल बिल्डिंग्स बनाने में होता है। जितने भी पिलर्स होते हैं हमारे, उसमें लोखंड ही डाला जाता है। आप सोचो लकड़ी क्यों नहीं डालते, लकड़ी भी तो मजबूत होता है, लेकिन लकड़ी एक टाइम पे टूट सकता है, लेकिन लोखंड जल्दी नहीं टूटेगा। सिर्फ और सिर्फ जब करोजन उसमें आता है, जंग जब लगता है, तभी वो कमजोर होता है, अदरवाइज नहीं होता है। तो प्रॉपर्टीज उसकी स्टडी की जाने लगी अलग अलग एलिमेंट्स की। साथ ही में जो साइंटिस्ट थे वो ट्राई कर रहे थे कि ये जो एलिमेंट्स की जो खोज हो रही है, बहुत सारे एलिमेंट्स मिलते जा रहे हैं, एक के बाद एक, एक मिलते आ रहे हैं, क्या इनमें कुछ सिमिलैरिटीज है, क्या इनमें कुछ प्रॉपर्टीज है। तो वो ऐसे ना कुछ ना कुछ एनी पैटर्न, कोई प्रॉपर्टीज का पैटर्न हो जाए कि यार ये आयरन में ये प्रॉपर्टी है तो दूसरे एलिमेंट इसमें भी एक प्रॉपर्टी है। जैसे कि अगर हम बात करें मेटल्स जो होता है, मेटल्स के अंदर एक प्रॉपर्टी होती है जिसको बोलते हैं मेलेबिलिटी, डक्टिलिटी। तो ये सभी मेटल्स के अंदर प्रॉपर्टी होती है, लगभग अगर बात किया जाए दो चार छोड़ के सभी मेटल्स के अंदर होता है। तो मतलब क्या एक सिमिलर पैटर्न मिल रहा है, एक सिमिलर प्रॉपर्टीज उसके अंदर डिस्कवर हो रही है। तो ये साइंटिस्ट इसके बारे में भी स्टडी करते थे अलग अलग एलिमेंट्स में। और जो एलिमेंट्स होते हैं, जैसे मैंने बोला कि जनरली जब ये साइंटिस्ट स्टडी कर रहे थे, पैटर्न को समझ रहे थे, तो जितने भी एलिमेंट्स उस समय तक जब उनको मिले थे तो उन्होंने इस चीज को क्या कर दिया था, क्लासिफाई कर दिया था। क्या क्लासिफाई किया था, according to the some properties which are physical as well as the chemical properties. उन्होंने क्या बोला कि ये जो एलिमेंट्स है इसको मैं तीन हिस्सों में डिवाइड करता हूं। पहला हिस्सा को मैं बोलूंगा मेटल्स। मेटल्स क्या होता है, ये हमने ऑलरेडी आठवीं में स्टडी किया, आठवीं या नौवीं में आपने स्टडी किया होगा कि यार मेटल्स क्या होते हैं, नॉन मेटल्स क्या होते हैं, मेटलॉइड्स क्या होते हैं, ठीक है ना। तो उन्होंने इस एलिमेंट्स के कैटेगरी को तीन हिस्सों में डिवाइड कर दिया। एक था मेटल्स, दूसरा था नॉन मेटल्स एंड तीसरा था दोस्तों मेटलॉइड्स। अब मेटल्स क्या होता है, कुछ प्रॉपर्टीज होती है। Metals are very good conductor of electricity, metals are very hard substance, metal are ductility property, metal है मेलेबिलिटी प्रॉपर्टी, ठीक है ना। नॉन मेटल्स था, नॉन मेटल्स बहुत कमजोर हो सकते हैं, नॉन मेटल्स ब्रिटल होते हैं, जोर से हथौड़ा मारो टूट के बिखर सकते हैं, जैसे कार्बन, ठीक है ना, कमजोर होते हैं, उनके पास डक्टिलिटी और मेलेबिलिटी की प्रॉपर्टी नहीं होती है। मेटलॉइड्स क्या होते हैं, जो दोनों की प्रॉपर्टीज होती है, जैसे that is silicon, germanium, these are the examples of metalloids. तो ऐसे उसके प्रॉपर्टीज के हिसाब से, उसके फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज के हिसाब से इन तीनों को क्या कर दिया था, तीनों कैटेगरीज में एलिमेंट्स को डिवाइड कर दिया गया था। लेकिन फिर भी वो संतुष्ट नहीं थे, जो साइंटिस्ट थे उस टाइम पे वो संतुष्ट नहीं थे। वो हमेशा ये कोशिश करते थे कि क्यों ना ये जो एलिमेंट्स हमने खोजा हुआ है इसको मैं और प्रॉपर तरीके से क्लासिफाई करूं और इन एलिमेंट्स को प्रॉपर तरीके से अरेंज करूं, क्योंकि अरेंज करना इज वेरी इंपॉर्टेंट थिंग ना। अगर आपके पास समझ लो क्लास में बच्चे हैं साठ, सिक्सटी बच्चे हैं, तो सिक्सटी बच्चों को आप एक साथ बुला लोगे क्या? आप कुछ तो ग्रुप करोगे ना। आप बोलोगे कि ये टॉप रैंकर है, ये टॉप टेन रैंकर्स है, ये टॉप मिडल रैंकर्स है, ये स्पोर्ट्स में अच्छे हैं, ये ड्रामा में अच्छे हैं, ये सिंगिंग में अच्छे हैं। तो आप क्या करोगे, कैटेगराइज करोगे, मतलब इन शॉर्ट क्या करने वाले हो आप, उसको क्लासिफाई करने वाले हो। तो ये जो अलग अलग साइंटिस्ट थे उस समय पे, तो इन्होंने क्या सोचा कि हम इस एलिमेंट को प्रॉपर तरीके से क्लासिफाई करेंगे, और इसीलिए वो बहुत ज्यादा एक्सपेरिमेंट्स करते गए। और बहुत ज्यादा एक्सपेरिमेंट जब करते गए तो उन्होंने बहुत सारे अलग अलग साइंटिस्ट आए, और अलग अलग जब साइंटिस्ट आने लगे तो वो लोग क्या करे, अलग अलग एक्सपेरिमेंट्स के थ्रू अलग अलग क्लासिफिकेशन मेथड्स निकालने लगे, और वो जो अलग अलग क्लासिफिकेशन मेथड्स है वो हम लोग सीखेंगे। तो ऐसे अलग अलग साइंटिस्ट आए, जैसे कि यहाँ पे दे ट्राइड डिफरेंट मेथड, बहुत सारे डिफरेंट मेथड आने लगे क्लासिफिकेशन के। तो पहला कोई साइंटिस्ट आया, दूसरा कोई साइंटिस्ट आया, तो हम डिस्कस करेंगे इस चैप्टर में कि क्या क्या कौन कौन से साइंटिस्ट आए। पहला जो साइंटिस्ट आया उन्होंने क्या मेथड अपना बताया, फिर दूसरा जो साइंटिस्ट था उन्होंने क्या बताया। तो पहले आए डॉबेराइनर भाई साहब, जो डॉबेराइनर थे एक साइंटिस्ट, जर्मन साइंटिस्ट थे, वो आए, उन्होंने कुछ बताया, फेल कर गए, मतलब थोड़ा सच हुआ लेकिन थोड़ा फेल हो गया। उसके बाद न्यूटन आए, उसके बाद फिर मेंडेलीव आए, फिर मेंडेलीव का पहला आया, फिर मेंडेलीव का वापस से उन्होंने मॉडर्न निकाला। तो ऐसे अलग अलग चीजें ने उन्होंने क्लासिफिकेशन करने की कोशिश की, एंड एंड में जाके मेंडेलीव का मॉडर्न पीरियोडिक टेबल बना, जिसमें हम लोग आज देख पाते हैं कि देर आर एक सौ अठारह एलिमेंट्स प्रॉपर तरीके से अरेंज किए हुए, जो आपको दिखता है मॉडर्न पीरियोडिक टेबल। और ये हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे, धीरे धीरे आएगा लेक्चर्स। आज तो पहला ही लेक्चर है, थोड़ा सा और बेसिक चीजें पढ़ने वाले हैं, ध्यान से देख लेना। जैसे जैसे लेक्चर आगे बढ़ेगा इस चैप्टर के अंदर बहुत मजा आएगा, क्योंकि ये पूरा केमिस्ट्री के ऊपर चैप्टर है, केमिस्ट्री एंड फिजिक्स कॉम्बिनेशन, बहुत मजेदार चैप्टर है, ध्यान से पढ़ना, आपको पूरा डाउट्स क्लियर हो जाएगा। तो ये था सबसे बेसिक और इंट्रोडक्शन इस चैप्टर का, समझ में आ गया होगा। अब जाते हैं सबसे पहले मुद्दे की बात के ऊपर कि जो पहला साइंटिस्ट आया जिसका नाम था दोस्तों डॉबेराइनर। तो डॉबेराइनर जो ने जो अपना मेथड बताया, क्लासिफिकेशन का जो मेथड बताया उन्होंने, उसका नाम रखा था डॉबेराइनर ट्रायड। क्या नाम रखा? डॉबेराइनर का ट्रायड। अब ये ट्रायड जो लिखा हुआ है, ये ट्रायड का मतलब क्या होता है दोस्तों? तिकड़ी। जैसे हम लोग जोड़ी को क्या बोलते हैं? पेयर बोलते हैं, ठीक है ना। मेरे पास एक जोड़ी जूते हैं, यानी I have one pair of shoes. लेकिन अगर तीन चीज है तो उसको मैं बोलूंगा तिकड़ी। जैसे हम लोग तीन तिगड़ा काम बिगड़ा ऐसा बोलते हैं ना, तो तिकड़ी is nothing but the triad. तो ट्रायड क्या है यहाँ पे अगर मैं बात करूं अठारह सौ सत्रह में, मतलब एटीन्थ सेंचुरी की बात है, एटीन सेवनटीन में जो जर्मन साइंटिस्ट है हमारे जिनका नाम है डॉबेराइनर, इन्होंने क्या बोला कि जब वो स्टडी कर रहे थे, एक्सपेरिमेंट जब कर रहे थे और अलग-अलग प्रॉपर्टीज के एलिमेंट्स के प्रॉपर्टीज को स्टडी जब कर रहे थे तो उन्होंने एक सिमिलर पैटर्न पाया। क्या उनको सजेशन मिला, उनको क्या समझ में आया, उन्होंने बोला, क्या बोला कि जो भी प्रॉपर्टीज है एलिमेंट्स का वो रिलेटेड है टू देयर एटॉमिक मासेस। मतलब कहीं ना कहीं कि ये जो एटॉमिक मासेस है ना अलग-अलग एलिमेंट्स के, इनका ही कुछ चक्कर है भैया। उन्होंने क्लियर बोल दिया कि ये जो एलिमेंट्स दिख रहे हैं ना, इनमें जो भी सिमिलैरिटीज दिख रही है या फिर जो भी प्रॉपर्टीज है ना, ये किसके वजह से है, because of their atomic masses. What do you mean by atomic masses? ये आपको पता होगा, atomic masses is nothing but number of proton plus number of neutron. ये हमने स्टडी किया हुआ है। एक एटॉमिक नंबर होता है, that is the number of electrons. एक होता है atomic mass, that is number of proton plus neutrons. ये हमने स्टडी किया हुआ है बहुत पहले, लाइक नाइन्थ में भी पढ़ा होगा, एट्थ में भी पढ़ा होगा, आपको याद आएगा। नहीं याद आ रहा है तो हम आपको तो हर चीज बता ही दे रहे ताकि आप लोग अच्छे तरीके से याद रख पाओ और उसको नोट डाउन करते जाओ। सबसे पहला चीज, अब ये एक चीज हो गया। तो जब उनको सजेशन मिला या फिर दिया उन्होंने कि यार एटॉमिक मास का ही पूरा खेल है, तो उन्होंने पूरा एटॉमिक मास के ऊपर ना पूरा स्टडी करना चालू किया। फिर उसने क्या किया, उन्होंने क्रिएट किया एक ग्रुप। उन्होंने क्या बनाया, टेबल बनाया, टेबल बनाया, ग्रुप्स बनाया और उन्होंने ग्रुप्स क्रिएट किया और हर तीन तीन एलिमेंट्स को, तीन तीन एलिमेंट्स का क्या किया, एक एक ग्रुप में उन्होंने डाला। मतलब each having similar chemical properties. उन्होंने देखा कि भाई कौन से ऐसे एलिमेंट्स हैं जिनके सिमिलर होंगे केमिकल प्रॉपर्टीज। केमिकल प्रॉपर्टीज के ऊपर फोकस किया और जिन तीन एलिमेंट के भी सेम केमिकल प्रॉपर्टीज या फिर आसपास सिमिलर केमिकल प्रॉपर्टीज दिख रहे हैं ना, उनको उठाया और एक ग्रुप में डाल दिया। जैसे कि कुछ बदमाश बच्चे होते हैं ना क्लास में, तो हमने उठाया ये पांच बच्चे बहुत बदमाश है, इसको अलग रखो, पांच पांच का एक ग्रुप बना दिया। पांच बच्चे टॉप है, टॉपर है, हमेशा टॉप करते हैं, इनका एक अलग ग्रुप बना दिया। तो उसी प्रकार ये जो डॉबेराइनर भाई साहब थे, इन्होंने क्या बोला कि हम क्या करेंगे कि ये जो एक टेबल मैं क्रिएट कर रहा हूं इसमें मैं तीन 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 करके डालूंगा। तो तीन एलिमेंट्स जिनका सिमिलर कुछ कैरेक्टर है उसको एक ग्रुप में डाला, फिर वापस से तीन एलिमेंट को लिया, स्टडी किया, भाई ये तीनों का भी लगभग सेम केमिकल प्रॉपर्टीज है, सिमिलर केमिकल प्रॉपर्टीज है, इसको उठा के दूसरे ग्रुप में डाला। तो ऐसे करके बहुत सारे उन्होंने ग्रुप बनाए और ये जो ग्रुप बना रहे थे वो ग्रुप का उन्होंने नाम रख दिया ट्रायड। वो जो एक ग्रुप बना ना जिसमें तीन एलिमेंट है, तो तीन एलिमेंट मतलब तिकड़ी, इसके लिए उसने उसका नाम क्या रख दिया, ट्रायड्स रख दिया। क्लियर है, समझ में आ गया यहां तक? अब देखो, अब उसके बाद क्या हुआ कि जब ये अरेंज कर रहे थे उन एलिमेंट्स को वन बाय वन, अब सवाल ये भी उठता था ना कि वो जो तीन एलिमेंट है उसमें पहला कौन रहेगा, दूसरा कौन रहेगा, तीसरा कौन रहेगा, क्योंकि तीनों को एक ही ग्रुप में डाला हूं। अब तीनों एक ही ग्रुप में तो मैं बोलूंगा नहीं मैं पहला रहूंगा, वो बोलेगा नहीं मैं पहला रहूंगा, तो झगड़ा हो जाएगा। तो यहां पे जो एलिमेंट्स तीनों एक ग्रुप में तीन एलिमेंट्स थे, तो जो डॉबेराइनर थे उन्होंने सोचा कि क्यों ना मैं ये तीनों एलिमेंट्स को उन, उनके एटॉमिक मास के आधार पे number one, number two, number three रखूंगा। यानी कि दैट इज तीनों एलिमेंट्स को उन्होंने अरेंज किया increasing order of their atomic mass. जो इनका इंक्रीजिंग ऑर्डर है, मतलब सबसे कम एटॉमिक मास वाला पहला, दूसरे नंबर पे दूसरा जिसका एटॉमिक मास है वो, और तीसरे नंबर पे जिसका सबसे बड़ा एटॉमिक मास है, उसको तीनों को लाइन में अरेंज कर दिया। एंड अरेंज करने के बाद उन्होंने क्या बोला, उन्हें बोला क्या एटॉमिक मास जो होगा ना, जो मिडल एलिमेंट का जो एटॉमिक मास होगा ये लगभग अप्रोक्सीमेटली इक्वल होगा किससे, to the mean of the atomic mass of the first and third element. यानी कि जो तीन एलिमेंट है तीन एलिमेंट में से जो मिडल वन होगा, जो मिडल वन का एटॉमिक मास जो होगा, ठीक है, वो किसके बराबर होगा, जो पहला और तीसरा है उसके मीन के बराबर। मीन मतलब ये दोनों को प्लस करके डिवाइड बाय टू, मतलब अगर ए बी सी हमारा समझ लो तीनों एलिमेंट था, तो ये क्या है मेरे लिए पहला एलिमेंट, ये दूसरा एलिमेंट है, ये तीसरा एलिमेंट है। तो दूसरा एलिमेंट का जो एटॉमिक मास रहेगा, यानी बी का जो एटॉमिक मास रहेगा वो किसके बराबर रहेगा, पहला और तीसरे के मीन के बराबर, मतलब A plus C divide by two के बराबर रहेगा। तो हम इसके ऊपर पूरा का पूरा टेबल आपके लिए लेकर आए हैं और वो टेबल आपको मैं पूरा बताने वाला हूं। बहुत सिंपल टेबल है, आपको समझ में आ जाएगा कि किस प्रकार। और अगर ऐसा वो होता है, मतलब डॉबेराइनर ने क्या बोला पता है, डॉबेराइनर ने यह बोला कि अगर ऐसा होता है कि मेरा पहला एलिमेंट और तीसरा एलिमेंट को प्लस करके डिवाइड बाय टू करूंगा, यानी मीन निकालूंगा, वो बी के बराबर होगा, यानी मिडल एलिमेंट के एटॉमिक मास के बराबर होगा, तो वो डॉबेराइनर ट्रायड में आएगा। लेकिन अगर ऐसा नहीं हुआ तो मेरा ये जो एक्सपेरिमेंट है वो फेल हो जाएगा। ऐसा डॉबेराइनर ने अपना थियरी बना लिया, क्योंकि देखो हर एक थियरी का एडवांटेज भी होता है, कुछ डिसएडवांटेज भी होता है, उसके कुछ मेरिट्स होते हैं, उसके कुछ डीमेरिट्स होते हैं, उसका एक सक्सेस रेट होता है, उसका एक फेलियर रेट भी होता है। तो उन्होंने बोला कि अगर ऐसा हो रहा है मतलब मेरा एक्सपेरिमेंट कामयाब रहा, लेकिन अगर ऐसा नहीं होता है तो मेरा एक्सपेरिमेंट फेल कर जाएगा भैया, मतलब ये जो क्लासिफिकेशन करने का जो तरीका मैंने बनाया है वो गलत हो रहा है, ऐसा उन्होंने बोला, मतलब गलत हो सकता है। तो अभी चेक करते हैं कि क्या उनका एक्सपेरिमेंट सक्सेस हुआ कि नहीं हुआ, वो हम लोग चेक करेंगे, ठीक है। तो ये जो जितने भी एलिमेंट्स थे हम लोग चेक कर रहे हैं यहाँ पे, जितने भी एलिमेंट्स थे वो डॉबेराइनर में आएंगे कि नहीं आएंगे। तो मैं आपको बता दूं एक्चुअल में उनका एक्सपेरिमेंट फेल हो गया था, क्योंकि एक तक, मतलब एक लिमिट तक उनका एक्सपेरिमेंट सक्सेसफुल होता हुआ नजर आ रहा था, लेकिन एक समय आया कि उनका एक्सपेरिमेंट समय के हिसाब से फेल हो गया, क्योंकि बहुत सारे एलिमेंट्स ऐसे भी थे जो ये कंडीशन के हिसाब से, यानी A B is equal to A plus C divide by two के हिसाब से वो फेल कर जा रहे थे। इसीलिए बहुत सारे और साइंटिस्ट आए, उसके बाद न्यूटन आया, सॉरी न्यूटन नहीं, क्या नाम था, न्यूलैंड आया, न्यूलैंड के बाद आपका मेंडेलीव आया, तो ऐसे आते गए। नहीं तो यही अकेले डॉबेराइनर का ही नाम चलता ना आज, लेकिन आज अलग अलग साइंटिस्ट का नाम क्यों चलता है, क्योंकि बहुत सारे अलग अलग साइंटिस्ट आए, उन्होंने अपना थियरी बनाने की कोशिश की। तो आइए वो स्टडी करते हैं हम लोग उनका टेबल क्या है। दिस इज द टेबल, यही है आपका डॉबेराइनर ट्रायड का टेबल, ठीक है। ये बहुत सिंपल सा फंडा है, यहाँ पे तीन, यहाँ पे मैंने कैटेगरीज लाया हुआ है, यानी तीन ग्रुप के एलिमेंट्स लाया हुआ। सबसे पहले अगर आप ध्यान दो, यहाँ पे मैं आपको बहुत अच्छी तरीके से समझाऊंगा, आपको समझ में आ जाएगा। सबसे पहले आप देखो सीरियल नंबर है यहाँ पे, ये ट्रायड है, मतलब ये तीन एलिमेंट है। आप देखो एल आई एन ए और K, lithium, sodium and potassium. इसको मैंने एक ही ग्रुप में रखा क्योंकि डॉबेराइनर ने सोचा होगा ये जो लिथियम है और ये जो सोडियम है और ये जो पोटेशियम है, इनकी कुछ केमिकल प्रॉपर्टी सेम होंगी, इसके लिए इन तीनों को मैंने सेम रखा, ठीक है। लिथियम को पहले नंबर पे रखा है क्योंकि लिथियम का एटॉमिक मास बहुत कम है, ठीक है। कितना है लिथियम का एटॉमिक मास, यहाँ पे देखो एलिमेंट नंबर वन, इसका एक्चुअल में एटॉमिक मास कितना है, ए, जिसको ए मानूंगा मैं, पहले को ए, दूसरे को बी, तीसरे को सी ना, तो उसका है 6.9, ठीक है। दूसरे वाले का, दूसरे वाले का जो एक्चुअल में एटॉमिक मास है दोस्तों सोडियम का, वो होता है 23, इसके लिए इसको दूसरे नंबर पे रखा, पहले पे 6.9 है, दूसरे पे 23 रखा, मतलब सेकंड नंबर पे। अब तीसरा जो है पोटेशियम, पोटेशियम का जो एटॉमिक मास है वो 39। अब आप बोलोगे कि सर एटॉमिक मास कहां से मिलेगा? एटॉमिक मास या तो आपको दिया हुआ रहेगा या तो आपको लर्न करना पड़ेगा। Basically atomic mass is nothing but आपका जो एटॉमिक नंबर होता है उसका डबल होता है या फिर डबल से थोड़ा ज्यादा होता है। लेकिन मैं आपको सजेशन यही बोलूंगा कि 20 तक के जितने भी एटॉमिक नंबर है उसका जितने भी एलिमेंट्स है उसके atomic number plus atomic mass याद कर लेना। मैंने एक स्पेशल वीडियो बनाया है, अगर आप हमारे चैनल पे जाके सर्च करोगे how to learn atomic mass and atomic numbers, हमारे चैनल के ऊपर देखने मिल जाएंगे। मैंने बहुत सारे ट्रिक्स बताए हुए हैं, वो आपको याद रखने में हेल्पफुल होगा, तो प्लीज चले जाना ये वीडियो देखने के बाद और उसको जाके लर्न कर लेना, आपको बहुत हेल्पफुल होगा, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखो तो लिथियम का ए है 6.9, ठीक है, बी कितना है, बी मेरा कितना है 23 और ये मेरा सी है, ठीक है। ये मेरा ए है, A is equal to 6.9, B is equal to कितना है 23.0 and C is equal to 39.1। अब हम डॉबेराइनर क्या बोलता था कि B is equal to A plus C divide by 2 होना चाहिए, तो यहां पे हम कर रहे हैं that is sodium का यानी बी का निकालने के लिए फॉर्मूला क्या है A plus C divide by 2, तो ए का है 6.9 प्लस सी का कितना 39.1 डिवाइड बाय 2 करूंगा तो 23.0 आ रहा है, और ये 23.0 ये जो वैल्यू आ रहा है ये एक्चुअल में क्या रहेगा, बी रहेगा, तो b is equal to 23.0 आ रहा है और एक्चुअल में भी जो b is equal to 23.0 है वही है, यानी कि कहीं ना कहीं जो हमने b का वैल्यू निकाला a plus c divide by 2 करके और एक्चुअल में जो b का वैल्यू आ रहा है वो दोनों सेम आ रहा है। इसका मतलब ये वाला जो मेरा ग्रुप है इसमें हमारा डॉबेराइनर ट्रायड का जो फॉर्मूला उन्होंने बताया था, ये जो एक्सपेरिमेंट उन्होंने बताया था, ये कामयाब होता हुआ नजर आ रहा है, समझ गया। तो डॉबेराइनर हुआ बहुत खुश, बहुत ही खुश हुआ, यार मैं तो कामयाब हो गया, मेरा एक्सपेरिमेंट सक्सेसफुल हो गया। लेकिन कोई भी एक्सपेरिमेंट सक्सेसफुल कब होता है, जब बहुत सारे उसके रिजल्ट्स आए, क्योंकि आप पहली बार में ही अगर छक्का लगा दोगे तो जरूरी नहीं है ना कि बाकी के बचे हुए 5 बॉल जो ओवर में है उसमें भी छक्का लगा ही पाओ। अगर आप 6 पे 6 छक्का लगाओगे तभी तो आप किंग बनोगे ना, युवराज सिंह, <laughs> ठीक है ना। तो यहां पे भी सेम वही फंडा है यार कि आपको बहुत सारे अलग-अलग एलिमेंट्स जो और भी जो डिस्कवर्ड हुए थे उनका भी टेस्ट करना पड़ेगा। अगर वो सब में लागू हो रहा है, सब में उसका रिजल्ट सेम आ रहा है, तो समझ जाना कि डॉबेराइनर का ट्रायल सक्सेसफुल हुआ। लेकिन अगर सब में नहीं हो रहा, किसी एक में भी फेल हो गया, तो कहीं ना कहीं ये डॉबेराइनर ट्रेड ट्रायड जो एक्सपेरिमेंट है वो फेल कर रहा है। तो पहला हो गया। फिर दूसरा ट्राई किया उन्होंने, that is calcium, strontium and barium. उन्होंने कैल्शियम, स्ट्रोंटियम और बैरियम का क्या किया, एक ग्रुप बनाया। पहले नंबर पे कैल्शियम, दूसरे पे स्ट्रोंटियम, बैरियम। तो कैल्शियम का है A is equal to 40.1, strontium का B is equal to 87.6 और बैरियम का C is equal to ये। अब फॉर्मूला डालूंगा B is equal to B is equal to A plus C by 2, तो A 40.1 है, C 137.3 है, डिवाइड बाय 2 करें तो 88.7 आया। तो अगर आप ध्यान दोगे हमारा B actual आया 88.7 और एक्चुअल में B कितना है 87.6, लेकिन क्या है दोनों के दोनों अलग अलग है। ये 88.7 है, ये 87.6 है, भले ही थोड़ा सा ही माइनर सा ही डिफरेंस है, थोड़ा थोड़ा ही डिफरेंस है, लेकिन फिर भी डिफरेंस तो आ रहा है ना, सेम तो नहीं आ रहा। यानी कि यही, यही सेकंड वाले में हमारा जो एक्सपेरिमेंट था डॉबेराइनर का वो फेल होता हुआ नजर आ गया। तो डॉबेराइनर थोड़ा टेंशन में आ गया कि यार पहला सक्सेसफुल हुआ, दूसरा सक्सेसफुल नहीं हो रहा है, तो चलो यार एक और ट्राई करके देखता हूं, अगर ये जो भी होगा, ये फेल हुआ तो फेल, पास हुआ तो पास, और भी देखते हैं ऐसे हम लोग बहुत सारी चीजें। अब यहां पे उन्होंने लिया क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन। क्लोरीन का होता है 35.5, फिर ब्रोमीन का होता है 79.9 और आयोडीन का होता है 126.9। फिर उन्होंने A plus C by two किया तो A 35.5, 26.126.9 divide by 2 किया तो 81.2 आया। ये बी कैलकुलेशन करने के बाद आया, मतलब ये वाला बी आया कैलकुलेशन करने के बाद, और एक्चुअल में बी कितना है ये 79.9, तो दोनों अलग अलग है।
जो बी आया 81.2 और जो एक्चुअल में बी है हमारा 79.9, तो दोनों अलग अलग है। इसका मतलब डॉबेराइनर का ट्राइड यहां पे भी, मतलब ये जो तीन का ग्रुप उसने बनाया इसमें भी फेल होता हुआ नजर आया। तो अब जाके डॉबेराइनर को समझ में आ गया भैया कि ये जो मेरा एक्सपेरिमेंट है, अगर मैं इस तरीके से एलिमेंट्स को क्लासिफाई करूंगा, तीन तीन करके डालूंगा according to their atomic mass और उसको B is equal to A plus C by two करके डालूंगा, तो ये हमारा सबके लिए सक्सेसफुल नहीं होगा। इसका मतलब मेरा जो थियरी है वो कहीं ना कहीं गलत है, मैंने तो अपने मन से सोच के बना दिया लेकिन ये थियरी गलत हो रहा है। तो डॉबेराइनर का जो यहाँ पे, अ, एक्सपेरिमेंट था या फिर डॉबेराइनर का जो ट्राइड था, ट्राइड जो क्लासिफाई करता था एलिमेंट्स को उनके ग्रुप के हिसाब से, वो यहाँ पे सक्सेसफुल होता हुआ नजर नहीं आया। इसके लिए डॉबेराइनर ने हमारा अपना जो ये एक्सपेरिमेंट था उसको यहीं पे स्टॉप किया, ठीक है, यहीं पे स्टॉप किया। फिर लेकिन जब वो स्टॉप करेगा तो बाकी साइंटिस्ट कहां रुकने वाले हैं, क्योंकि एक जब कोई चीज आती है तो साइंटिस्ट देखते हैं भाई ये क्या कर रहा है, इसको मैं और अपना वो, अपना थोड़ा सा दिमाग लगा के और अपग्रेड करता हूं। तो जब ये फेल हो गया, डॉबेराइनर जब फेल हुआ, तब और भी लोगों का दिमाग चलने लगा, इससे सीख के और भी लोगों ने किया। तो अगला जो साइंटिस्ट आया वो आया न्यूलैंड। अब न्यूलैंड ने क्या दिमाग लगाया, इसने तो तिकड़ी वाला दिमाग लगाया था कि हम तीन तीन करके डालेंगे। न्यूलैंड जो था ना उसका नाम था न्यूलैंड ऑक्टेव्स, तो वो लगाएगा आठ वाला दिमाग। लेकिन वो आठ वाला दिमाग क्या है वो स्टडी करने के लिए आपको हमारे अगले लेक्चर का इंतजार करना पड़ेगा, क्योंकि आज का लेक्चर यहीं पे मैं स्टॉप करता हूं। बहुत मजेदार लेक्चर था, उम्मीद करता हूं हर एक कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। तो इसी के साथ आज का लेक्चर समाप्त होता है, लेकिन आपको एक छोटा सा होमवर्क मैं देना चाहता हूं, ध्यान से देखना। आपके लिए होमवर्क ये है कि हमारे पास दो ग्रुप है यहाँ पे, तीन तीन वाले, तीन तीन वाले यहाँ पे दो ग्रुप है, एक है मैग्नीशियम, कैल्शियम और स्ट्रोंटियम, और दूसरा है, अ, that is sulphur, cerium and, अ, यहाँ पे टेरियम, ठीक है। तो ये तीन तीन का जो ग्रुप है इसमें आपको बताना है कि क्या ये डॉबेराइनर ट्रायड में सेटिस्फाई होता है या नहीं होता है, ये हमें कमेंट करके बताना है। तो ये आप लोगों के लिए छोटा सा होमवर्क है, जरूर से इसको सॉल्व करना और हमारे कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर से कमेंट करके बताना, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज हमें कमेंट करके जरूर से बताना। वीडियो पसंद आया है, अच्छा लग रहा है दोस्तों हमारे साथ फिर से पढ़ के, तो प्लीज वीडियो को दिल से दोस्तों लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना। और अगर फर्स्ट टाइम आयो चैनल पे, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बाजू में बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशंस मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.